बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर द्वारा रामचरितमानस पर दिए गए विवादित बयान के बाद अयोध्या के साधु संतों में भी आक्रोश व्याप्त है। राम जन्मभूमि के पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने इस बयान पर नाराजगी व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर द्वारा रामचरितमानस का अपमान किया गया है और नफरत फैलाने का काम किया गया है। उसे मंत्रिमंडल से तत्काल बर्खास्त कर देना चाहिए। मैं सरकार से मांग करता हूँ कि जो शिक्षा मंत्री होकर इस तरीके की बात करे, उसे मंत्रिमंडल से हटा देना चाहिए, क्योंकि इसका प्रभाव पूरे देश पर पड़ेगा। जो राम भक्त और रामायण का पाठ को आदर्श ग्रंथ, धार्मिक ग्रंथ मानते हैं, उनके लिए रामचरितमानस का एक बहुत बड़ा महत्व है।
देखिए, ऐसा कोई मूर्ख ही कहेगा और शिक्षा मंत्री है, ये इस प्रकार से बात कर रहे हैं कि राम, भगवान रामचरित का ग्रंथ जो है रामचरितमानस, वह है, उसके लिए कहा कहा गया है कि निज धर्म पर चलना सिखाती रोज रामायण। ऐसे रामायण को और ऐसे चरित्र भगवान राम से जो संबंधित है, उनका चरित्र लिखा गया है, जिन्होंने कोल, भील, बानर, भालू ये सबके साथ मिल करके, सबको गले मिला करके और चले हैं। ऐसे समदर्शी और सर्वजन सुखाय सर्वजन हिताय जो रामचरित मानस है, उस रामायण को यह मूर्ख आदमी कहेगा कि यह नफ़रत फैलाने वाला नहीं है, नफ़रत फैलाने वाला, नफ़रत फैलाने वाला है ही नहीं है। वह तो सारे समाज को जोड़ने वाला है। वो आदर्श पुरुष के चरित्र उसमें वर्णित है। ऐसे ग्रंथ को जो कहेगा कि नहीं, वह नफ़रत फैलाने वाला है, तो ऐसे व्यक्ति को उस चाहिए, मैं उस सरकार से कहूँगा कि उसको उसको मंत्रिमंडल से हटावें, क्योंकि शिक्षा मंत्री जब ऐसा बोलेगा तो उसका प्रभाव पूरे देश में पड़ेगा और पूरे देश के जो राम भक्त हैं, जो रामायण के पाठ करते हैं, जो रामायण को अपना आदर्श ग्रंथ मानते हैं, अपना धार्मिक ग्रंथ मानते हैं, उनके ऊपर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा और इसका परिणाम जो होगा वह पूरे बिहार के नहीं, पूरे देश में पड़ेगा। इसलिए मैं यही कहूँगा कि वहाँ के मंत्रिमंडल से उसको हटावें, उसको बर्खास्त करें और इस ऐसे ऐसे व्यक्ति को और शिक्षा मंत्री बना दिया है, यह वहाँ की बहुत बड़ी भूल है। और मैं इसी शब्दों में कहूँगा कि वो वह शिक्षा मंत्री योग्य नहीं है, क्योंकि वो बड़ा मूर्ख है। ऐसे मूर्ख को शिक्षा मंत्री बना दिया जो रामायण जैसे ग्रंथ को कह रहा है कि ये तोड़ने वाला है, जो कि ग्रंथ जोड़ने वाला है।